Hey friends, now let's jump to examination questions. हम क्वेश्चंस देखेंगे जो एग्जाम में पीछे आ चुके हैं। क्वेश्चन नंबर 16 और 17 की प्रैक्टिस करेंगे और आप जानेंगे कि ये क्वेश्चन किस तरीके से मतलब बेहतरीन कैटेगरी में आ सकता है, क्योंकि आपको इसकी डिस्कशन के लिए रखा गया है। बेसिकली इस वीडियो में इसको ऐड किया गया, हमारे कोर्स का इसको पार्ट बनाया गया, तो कुछ अच्छाई है इस सवाल के अंदर। आइए इसको अटेम्प्ट करते हैं और समझते हैं कि क्या अलग है और क्या बेहतरीन है जो आप इस सवाल से सीख सकते हैं। ठीक है सर, तो क्वेश्चन नंबर 16 है आपके सामने। You are required to journalise the following transaction. कुछ ट्रांजैक्शन दिया हुआ है, कह रहा है balance in the books of Rahul a computer dealer on 1 April 2017। कोई कंप्यूटर डीलर है, इसके बुक्स में कुछ बैलेंसेस रखे हैं 1 अप्रैल 2017 को। सर 1 अप्रैल की डेट अगर आ जाए तो हम समझ लें कि ये ओपनिंग एंट्री की बात कर रहा होगा। बिल्कुल सही जवाब, ये बात कर रहा है किसकी, ओपनिंग एंट्री की। आगे ओपनिंग एंट्री के कुछ ट्रांजैक्शंस दिए हुए हैं, कुछ आइटम्स दिए हुए हैं, जैसे कि कैश है 500 का, बैंक ओवरड्राफ्ट है 1000, डेटर है 7000, बिल्डिंग है 6500 और कंप्यूटर है 3500। ठीक है सर, आगे on the same day he sold a computer. उसी दिन 1 अप्रैल को, जरूरी थोड़ी है कि 1 अप्रैल को सिर्फ ओपनिंग एंट्री ही होगी, 1 अप्रैल को ट्रांजैक्शंस भी तो हो सकते हैं, बिल्कुल हो सकते हैं सर। तो कह रहा है उसी दिन 1 अप्रैल के दिन में ही इसने कंप्यूटर को बेच दिया जिसकी बुक वैल्यू थी कितनी, 2000 रुपए, और इसने बेचा कितने में है, 1950 रुपए में। मतलब कि इसके पास टोटल कंप्यूटर कितने के हैं, 3500 रुपए के। इसी के अंदर से हो सकता है इसके अंदर एक कंप्यूटर हो, दो कंप्यूटर हो, पांच कंप्यूटर हो, आपको इसको बिल्कुल प्रैक्टिकली कनेक्ट नहीं करना है कि सर 3500 रुपए का कौन सा कंप्यूटर आता है, नहीं, हो सकता है इसकी बैलेंस वैल्यू है, मतलब कि कभी ये खरीदा गया होगा 2 लाख 5 लाख रुपए का और इसमें डेप्रिसिएशन लगते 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 ये बहुत साल पुराना कंप्यूटर है, तो इसकी आज की वैल्यू इतनी रखी हुई है। व्हाटएवर, कुछ भी हो सकता है, पुरानी कहानी है, बट फिलहाल आप उस पर ना जाएं कि प्रैक्टिकली कैसे पॉसिबल है। आप ये समझें कि 3500 रुपए के इसके पास टोटल कंप्यूटर थे, इसमें से इसने 2000 रुपए वाले कंप्यूटर को बेच दिया और बेचा कितने में, 1950 रुपए में। तो ये दो ट्रांजैक्शन जो आपको रिकॉर्ड करना है और दोनों ट्रांजैक्शन आपकी 1 अप्रैल 2017 की है। तो आप क्या करेंगे, सबसे पहले डालेंगे अपना डेट। डेट क्या हो जाएगी आपकी, 1 अप्रैल 2017। दोनों ट्रांजैक्शन इसी डेट पर रिकॉर्ड होगी। सबसे पहला ट्रांजैक्शन है, इसमें आप ओपनिंग एंट्री पास करते हैं। ओपनिंग एंट्री के लिए आप क्या करते हैं, सारे एसेट्स को आप डेबिट करते हैं। तो जैसे सबसे पहले आपको क्या पता है, कैश अकाउंट डेबिट कितना, 500 रुपीज। इसके बाद बैंक ओवरड्राफ्ट है। सर बैंक ओवरड्राफ्ट क्या होता है कि जब आपके बैंक में एक ओडी अकाउंट आपने सुना होगा, ओडी अकाउंट का मतलब क्या हुआ कि बैंक वाला आपको फैसिलिटी देता है कि आप अपने बैंक के बैलेंस को नेगेटिव भी ले आ सकते हो। फॉर एग्जाम्पल किसी के बैंक में 2000 रुपए है, वो 5000 भी उसमें से विड्रॉ कर पाएगा। कैसे कर पाएगा सर, 2000 तो आपका बैलेंस रिड्यूस होगा और बाकी 3000 रुपए का बैंक आपको ओवरड्राफ्ट देगी। ओवरड्राफ्ट का मतलब बैंक आपको क्रेडिट फैसिलिटी देगी, बैंक आपको उधार देगी। कितना, 3000 रुपए।
इसकी एक लिमिट डिसाइड कर देता है बैंक कि भैया आप बैंक ओवरड्राफ्ट मैक्सिमम कितना ले सकते हो, लेट से पचास हजार रुपए। तो आपके बैंक में दस हजार रुपए पड़े हुए हैं, इसका मतलब आप टोटल साठ हजार रुपए बैंक से निकाल सकते हो, दस आपके खुद के और पचास हजार का आपको क्रेडिट फैसिलिटी दिया हुआ है। तो दिस इज बैंक ओवरड्राफ्ट। तो यहाँ पे बैंक बैलेंस होता है तो हम उसको बोलते हैं वो पॉजिटिव बैलेंस है, और बैंक ओवरड्राफ्ट का मतलब क्या है, ये नेगेटिव बैलेंस है, मतलब बैंक ने आपको लोन दिया हुआ है कितने का, एक प्रकार से हजार रुपए का। डेटर है सात हजार रुपए का, बिल्डिंग है साढ़े छह और कंप्यूटर है साढ़े तीन। तो बैंक ओवरड्राफ्ट तो एक प्रकार की लाइबिलिटी है, तो लाइबिलिटी को छोड़ देते हैं, अभी हम एसेट्स लिखते हैं पहले। तो डेटर्स है नेक्स्ट, डेटर्स अकाउंट, ये डेबिट होगा कितने से, सेवन थाउजेंड। इसके बाद नेक्स्ट आपके पास बिल्डिंग, बिल्डिंग अकाउंट, ये डेबिट होगा कितने से, सिक्स थाउजेंड फाइव हंड्रेड। नेक्स्ट आपके पास कंप्यूटर्स, कंप्यूटर्स अकाउंट, ये है थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड। ये सारे हमने एसेट्स लिख दिए। एक अपने को लाइबिलिटी भी पता है, लाइबिलिटी का नाम क्या है, टू बैंक ओवरड्राफ्ट अकाउंट, और इसकी वैल्यू अपने को कितनी पता थी, हजार रुपए। ठीक है सर, क्या इसमें कैपिटल पता है? नहीं सर, नहीं पता। तो जब भी आपको एसेट्स और लाइबिलिटीज पता है, कैपिटल नहीं पता, इसका मतलब क्या होगा कि कैपिटल आपको बैलेंस की फिगर से यहां पे निकालना पड़ेगा। हमने देखा है सब कुछ पता होता है तो हम बैलेंस की फिगर से गुडविल या कैपिटलिज्म निकालते हैं, बट जब कुछ हमारे पास जो एसेंशियल कंपोनेंट है जैसे कि एसेट, लाइबिलिटी और कैपिटल, उसमें से कुछ मिसिंग हो क्वेश्चन के अंदर, तो हमें ऑब्वियसली बात है बैलेंस की फिगर से वही पहले फाइंड आउट करना पड़ेगा। ठीक है सर, तो अपने को एसेट्स पता है, लाइबिलिटी पता है, इसमें से जो डिफरेंस आएगा वो सारा क्या हो जाएगा आपका कैपिटल। इसको फटाफट टोटल कर लेते हैं। ये हो गया आपका सेवन थाउजेंड, ये सिक्स एंड हाफ और फाइव हंड्रेड, ये भी सेवन हो जाएगा, फोर्टीन थाउजेंड और फोर्टीन और थ्री सेवनटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड, उसमें से एक हजार चला जाएगा तो आपका बचेगा सिक्सटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड। नरेशन क्या लिखेंगे, बीइंग ओपनिंग एंट्री पास्ड। ठीक है सर, नाउ सेकंड ट्रांजैक्शन है सेम डे पे, इसने क्या किया, दो हजार रुपए का आइटम जो है वो उन्नीस सौ पचास में बेच दिया। पहले तो बताओ इस ट्रांजैक्शन में अपने को फायदा हो रहा है या नुकसान हो रहा है? सर दो हजार रुपए का अगर कंप्यूटर जा रहा है और आएंगे आपके पास पैसे सिर्फ उन्नीस सौ पचास रुपए, तो मतलब आपको पचास रुपए का यहाँ पे क्या है, नुकसान है। ठीक है सर, आ क्या रहा है कैश, जा क्या रहा है कंप्यूटर, कैश और कंप्यूटर दोनों के दोनों आपके क्या है real account, debit what comes in, credit what goes out. तो आ क्या रहा है आपके पास कैश, तो आप क्या बोलोगे कैश अकाउंट डेबिट कितना आ रहा है उन्नीस सौ पचास, और जा क्या रहा है टू कंप्यूटर अकाउंट। कितने का कंप्यूटर जा रहा है आपके पास, दो हजार रुपए का। कुछ डिफरेंस है क्या? हाँ सर डिफरेंस है, डेबिट में है या क्रेडिट में है? डेबिट में है। क्यों है? ये वो डिफरेंस है जो कि आपका नुकसान है। कितने रुपए का नुकसान है? पचास रुपए का। इस नुकसान को आप क्या बोलते हो? इसको आप बोलते हो loss on sale of computer account. ठीक है, छोटा भी छोड़ सकते थे, लॉस ऑन सेल भी छोड़ोगे तो भी काम चल जाएगा, बट हमने पूरा लिख दिया क्योंकि अगर अलग-अलग एसेट बेचे जाते हैं तो हर एक एसेट का अलग से लॉस को रिकॉर्ड अपने को करना रहता है। तो यहाँ पे ऑल्दो एक ही एसेट था तो आप लॉस ऑन सेल अकाउंट भी लिखोगे तो चल जाएगा, बट हमने पूरा लिख दिया loss on sale of computer account debit कितना, पचास रुपए, being computer sold and loss adjusted. Computer को हमने सेल कर दिया और जो भी लॉस था वो हमने बुक कर लिया, रिकॉर्ड कर लिया, एडजस्ट कर लिया। ठीक है सर, तो this is your question number 16। इस तरीके से इसको प्रेजेंट होता है। ओपनिंग एंट्री आपकी एक नॉर्मल सी थी, साथ ही में आपको एक कंप्यूटर सेल की एंट्री और सीखने को मिल गई यहाँ पे। ठीक है सर, बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 17 की। आपको क्या कह रहा है, journalise the following items in the books of Radha Kamal and sons, give suitable narrations. आपको नरेशंस भी देने हैं, ये लिखा है तो अच्छी बात है, नहीं लिखा होता तो भी हम नरेशन एग्जाम में लिखते हैं, अदरवाइज उसके मार्क्स आपको नहीं मिलते, नरेशन के मार्क्स आपके कटते हैं। ठीक है सर, क्या ट्रांजैक्शन है? पहला, bought goods from Nilesh for cash 50,000, also paid 1,000 for their carriage. आपने कोई गुड्स खरीदा है पचास हजार रुपए का और उसमें आपको एक हजार रुपए का कैरेज भी पे करना पड़ा है। आप इसकी दो ट्रांजैक्शन अलग-अलग भी रिकॉर्ड कर सकते हैं और एक साथ भी रिकॉर्ड कर सकते हैं, आपकी श्रद्धा पे निर्भर करेगा। क्या है, गुड्स खरीदा कैश में पचास हजार, तो गुड्स खरीद रहे हो तो एंट्री क्या होगी, परचेज अकाउंट डेबिट, और साथ ही में आपको कैरेज भी देना पड़ा है तो आप एक खर्चा भी हुआ है इसके अंदर तो उसको भी आप इसी में ऐड कर सकते हो, कैरेज अकाउंट, ये भी डेबिट, और अल्टीमेटली आपके पास से जा क्या रहा है कैश, क्योंकि आपने कैश में खरीदा है। कितने का गुड्स खरीदा, पचास हजार रुपए, कैरेज कितना दिया एक हजार रुपए, टोटल कैश कितना जाएगा फिफ्टी वन थाउजेंड रुपए। कोई व्यक्ति ऐसा कहे कि सर हम इस ट्रांजैक्शन को अलग-अलग रिकॉर्ड करेंगे तो मोस्ट वेलकम, आप कर सकते हैं। Purchase account debit to cash एक करोगे पचास हजार से, फिर करोगे carriage account debit to cash कितने से, एक हजार रुपए से, वो भी सही है ये भी सही है, दोनों में कोई दिक्कत नहीं है, एग्जाम में नंबर पूरे मिलेंगे दोनों सिचुएशन में। ठीक है सर, आगे बढ़ते हैं। Paid to Siya 9650 in full settlement of her dues of rupees 10,000, मतलब आप पेमेंट कर रहे हो नौ हजार छह सौ पचास रुपए की, जहां पे आपके ड्यू कितने बनते थे दस हजार रुपए, मतलब आपको सिया को दस हजार रुपए देने थे, लेकिन आपने उससे फुल एंड फाइनल पेमेंट करवा ली, फुल एंड फाइनल सेटलमेंट कर ली और आपने कहा हम तुमको नौ हजार छह सौ पचास रुपए देंगे और बात खत्म करते हैं। ठीक है सर, वो मान गया। तो इस केस में क्या हो रहा है, आपने पेमेंट करी सिया को कितना नौ हजार छह सौ पचास, लेकिन सिया को देने कितने थे दस हजार रुपए, तो सिया अकाउंट डेबिट कितने से होगा दस हजार, लेकिन आपने एक्चुअल में दिए कितने, आपके पास से कैश कितना जा रहा है, कैश अकाउंट नौ हजार छह सौ पचास। बताइए आपको इस ट्रांजैक्शन में फायदा हुआ है या नुकसान हुआ है, आपको ज्यादा पैसे देने पड़े या आपको कम पैसे देने पड़े? तो ऑब्वियस सी बात है हमें दस के बदले नौ हजार छह सौ पचास ही देने पड़े हैं, इसका मतलब जो डिफरेंस है वो हमारा क्या है, फायदा, और फायदा है तो क्या होगा क्रेडिट, तो discount account, discount received account आपका हो जाएगा क्रेडिट, कितने से तीन सौ पचास रुपए। नरेशन में क्या आएगा, सेम टू सेम सवाल। ठीक है सर, आगे बढ़िए। अगला क्या कह रहा है, Purchased a machinery by giving a check 3 lakh rupees and paid 25,000 in cash as wages on its installation. बहुत ही प्यारा स्टेटमेंट है।
आपने तीन लाख रुपए की मशीनरी खरीदी और उसकी पेमेंट की है आपने चेक से, ठीक है, और पच्चीस हजार रुपए वेजेस में खर्च किया है। कब? क्योंकि आपको उस मशीन को क्या करवाना पड़ा, इंस्टॉल करवाना पड़ा, उसके लिए आपने पच्चीस हजार रुपए दिए हैं वेजेस के लिए, और वो आपने दिया है कैसे, कैश में दिया है। तो अब इस ट्रांजैक्शन को आप कैसे कैसे रिकॉर्ड कर सकते हैं, आप इसको एक एंट्री में भी रिकॉर्ड कर सकते हैं और अलग-अलग एंट्री में भी कर सकते हैं। पहले मैं अलग-अलग करके दिखाता हूं सिंप्लिसिटी के लिए। आपने मशीनरी खरीदा तीन लाख रुपए का और चेक में पेमेंट की, एंट्री क्या होगी, मशीनरी खरीद रहे हो तो मशीनरी अकाउंट डेबिट, मशीनरी बोले तो एसेट, एसेट का मतलब real account, debit what comes in, तो मशीनरी अकाउंट डेबिट, और टू आप चेक से पेमेंट कर रहे हो तो आपका बैंक जो है वो क्रेडिट हो जाएगा, कितने से, तीन लाख रुपए, तीन लाख रुपए। उसके बाद हमने इसी मशीन को इंस्टॉल कराया, उसके लिए पच्चीस हजार रुपए देने पड़े हैं, तो बिना इंस्टॉल के तो आप मशीन चला नहीं पाओगे। तो इसका मतलब क्या है कि मशीन को चलाने के लिए, मशीन को यूज में लाने के लिए पुट टू यूज तक के जितने भी खर्चे होते हैं वो सब मशीन में ही ऐड होते हैं। तो ये जो आपने वेजेस पे किया ये भी कहां ऐड होगा, आपके मशीन में ही ऐड होगा। तो इसको भी आप डेबिट करोगे मशीनरी अकाउंट में ही, machine account debit to cash, कितना ये आपने कैश में पे किया है तो ये कैश में जा जाएगा, कितना, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड। अब इसी एंट्री को कोई चाहे तो कहे कि सर हम इन दोनों को जोड़ के नहीं कर सकते, बिल्कुल कर सकते हो और कोई दिक्कत नहीं है, नंबर तब भी पूरे मिलेंगे, वो आपकी अंडरस्टैंडिंग पे डिपेंड करता है। तो आप इसको ऐसे भी कर सकते हो, मशीनरी अकाउंट डेबिट कितना, तीन लाख की मशीनरी, पच्चीस हजार का इंस्टॉलेशन, तो मशीन कितने का पड़ा आपको, तीन लाख पच्चीस हजार रुपए का, जिसमें से कि आपके बैंक से पैसे कितने जा रहे हैं, बैंक अकाउंट कितने पैसे जा रहे हैं, तीन लाख रुपए, और कैश में कितने पैसे जा रहे हैं, टू कैश कितना, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड। तो आप इसको ऐसे रिकॉर्ड करें या ऐसे रिकॉर्ड करें, बोथ आर सेम, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आपकी अंडरस्टैंडिंग के ऊपर डिपेंड करेगा, नंबर आपको एग्जाम में पूरे मिलेंगे दोनों सिचुएशन में। ओके सर, अगला बढ़ते हैं। Bricks for rupees fifteen lakh and timber for rupees ten lakh purchased for the construction of building. कोई बिल्डिंग आप बना रहे हैं उसके लिए आपने ईंटें खरीदी है पंद्रह लाख रुपए की और कुछ टिम्बर प्रोडक्ट खरीदे हैं कितने के, दस लाख रुपए के, और उसकी पेमेंट आपने की है चेक से। ठीक है सर, तो अब जब आप कोई बिल्डिंग बना रहे हैं इसका मतलब क्या है कि आपका बिल्डिंग अंडर कंस्ट्रक्शन है। जब बिल्डिंग अंडर कंस्ट्रक्शन है तो उसका मतलब क्या हुआ कि जितने भी खर्चे उस बिल्डिंग के ऊपर आप करोगे वो सब उसी बिल्डिंग में क्या होगा, ऐड होगा। जितने भी खर्चे आप उस बिल्डिंग के ऊपर करोगे वो क्या होगा, उसी बिल्डिंग में ऐड होगा, ये हमने सीखा हुआ है। ठीक है सर, तो इस केस में यहां पे आपने पंद्रह लाख दिए चाहे दस लाख दिया, कुल मिला के आपने पच्चीस लाख रुपए खर्च किए किसके ऊपर, बिल्डिंग के ऊपर। ठीक है, तो इसको आप बिल्डिंग को आप क्या लिखते हो, इसको आप बिल्डिंग को क्या लिखते हो, क्या आपका बिल्डिंग बन गया, क्या आपका बिल्डिंग बन गया है? बिल्कुल नहीं सर, अभी तो बिल्डिंग बन रहा है, बिल्डिंग अभी बन रहा है। तो इस बिल्डिंग को आप किस नाम से लिखोगे, इसको आप बोलते हो capital work in progress, capital work in progress account debit to, आपने पेमेंट कैसे की थी, चेक से, तो आपका बैंक हो जाएगा क्रेडिट।
पैसे कितने आएंगे? 15 और 10 25। इसमें सर अलग-अलग दिखाएंगे क्या? नहीं, बिल्कुल अलग-अलग बिल्कुल नहीं दिखाओगे आप। ऐसे इसने अगर 10 टाइप के आइटम खरीदा होगा, 10 टाइप के अलग-अलग बिल्डिंग मटेरियल खरीदेगा, तो उसको हम अलग-अलग रिकॉर्ड नहीं करते हैं, उसको सीधा-सीधा कहां लेके जाते हैं? कैपिटल वर्क इन प्रोग्रेस के अंदर। और कितनी वैल्यू लिखोगे? 15 और 10 25 लाख रुपए। तो 25 लाख रुपए यहां डेबिट होगा और 25 लाख ही यहां पे क्रेडिट हो जाएगा। सर आपने कैपिटल वर्क इन प्रोग्रेस ये वर्ड कहां से लेके आए? हम तो बिल्डिंग बना रहे हैं, तो हमें तो एंट्री ये करनी चाहिए थी। क्या करनी चाहिए थी? हमें करना चाहिए था कि building account debit to bank account, क्योंकि ये एसेट है, एसेट बन रहा है, तो जितनी भी एसेट के ऊपर खर्चे होंगे वो सारे उसी एसेट में रिकॉर्ड किया जाएगा। तो 25 लाख रुपए से बिल्डिंग डेबिट हो जाएगा और बैंक आपका 25 लाख रुपए से क्रेडिट हो जाएगा। बिल्कुल, अब देखिए जरा इस फर्क को समझे। क्या आपकी बिल्डिंग बन गई है? क्या आपकी बिल्डिंग जो है वो बन गई है? नहीं सर, बिल्डिंग अभी बन रही है, बनी नहीं है। तो जब तक बिल्डिंग बनी नहीं है तो आप क्या इन ईंटों को, इन लकड़ियों को क्या बिल्डिंग का नाम दे सकते हो? नहीं दे सकते सर। तो इसलिए जब तक वो बिल्डिंग बनकर तैयार नहीं हो जाती, सपोज कीजिए कोई ऐसी बिल्डिंग है जिसको बनने में 2 साल 4 साल लगेंगे, तो आप अपने बैलेंस शीट के अंदर या अपने बुक्स के अंदर अगर बिल्डिंग के नाम पे 25 लाख रुपए दिखाओगे और किसी व्यक्ति ने आपसे पूछा कि लाओ भाई बताओ कहां है तुम्हारी बिल्डिंग, तो आप क्या बोलोगे? भाई साहब ये देखो, ये जो ईंटें रखी है ना, ये हमारी बिल्डिंग है। ऐसा बोल पाएंगे क्या? नहीं। तो इसलिए जब तक बिल्डिंग बन रही होती है, जब भी कोई ऐसा लॉन्ग कंस्ट्रक्शन होता है जो कि आपका भविष्य में एसेट बनेगा, लेकिन फिलहाल वो एसेट ही है, लेकिन वो एसेट अभी कंप्लीट नहीं हुआ है, अपने एसेट अपने स्वरूप में आया नहीं है। जो उसका रूप है, जो बिल्डिंग का रूप कब होगा? जब आपकी बिल्डिंग पूरी तरीके से तैयार हो जाएगी। अभी तो बिल्डिंग का ढेर बना है, यहाँ पे ढेर है, यहाँ पे मटेरियल मलबा पड़ा है, ठीक है, तो इसको आप बिल्डिंग नहीं कह सकते हो। या फिर बिल्डिंग अधूरी बनी हुई है, अभी कंस्ट्रक्शन है, चल रहा है, लेबर्स लगे हुए हैं, तो क्या उसको बिल्डिंग का नाम दे सकते हैं? क्या वो बिल्डिंग के नाम के लायक है अभी? नहीं। तो इसलिए ऐसे एसेट्स जो कि बनने में समय लेते हैं, तो उन एसेट्स को हम किस नाम से लिखते हैं? उसको लिखते हैं सीविप। इसको शॉर्ट में क्या कहा जाता है? इसको कहा जाता है सी डब्ल्यू आई पी, मतलब कैपिटल वर्क इन प्रोग्रेस। ये वो कैपिटल है, ये वो एसेट है जो कि बनेगा, फिलहाल क्या है, कार्य प्रगति पर है, वर्क इन प्रोग्रेस। तो capital work in progress account debit to bank account. कुछ जगहों पे मैंने देखा है, कुछ किताबों में या कुछ ऐसे सजेस्टेड आंसर्स होते हैं जहां पे वो इसको भी लिख देते हैं। ये लिख दोगे तो बहुत लिटरल सेंस में देखेंगे ना तो ये एंट्री गलत नहीं है, बट अगर बिल्कुल एक्चुअल कॉन्सेप्ट की बात करें, बड़े लेवल पे इसको जज करने की बात करें और अच्छे से कॉन्सेप्ट को समझते हुए अगर हम बात करें तो आपकी जो करेक्ट एंट्री है वो ये होगी। इसलिए मेरा सजेशन ये है कि आपको एंट्री ये करनी है। आपकी अगर किसी किताब में या किसी मटेरियल के अंदर अगर ये एंट्री दी हुई है, आप अपने एग्जाम पर्पस के लिए कर लें, बट नॉलेज पर्पस के लिए आपको पता होना चाहिए, या फिर आगे चल के जब आप बड़ी क्लासेस में जाएंगे तो आप देखेंगे कि ये एंट्री ही यूज होगा, ये वाली एंट्री आप यूज वहां पे करते हुए नहीं पाएंगे। इसलिए जो करेक्टेड सजेस्टेड आंसर है वो ये है। बाकी आपके स्कूल के अंदर या आपके लोकल लेवल पे आपके ट्यूशन वगैरह में अगर बिल्डिंग टू बैंक चलाया जा रहा है तो उनकी खुशी के लिए आप इसको मान सकते हैं। कॉन्सेप्चुअली मैंने आपको बता दिया कि आपकी एंट्री होनी चाहिए capital work in progress to bank. ठीक है सर, आगे बढ़ते हैं।
परचेज किया हमने एक ओल्ड मशीनरी कितने का, एक लाख रुपए का, स्पेंड किया पांच हजार रुपए उसके कैरेज में और बीस हजार रुपए उसके इमीडिएट रिपेयर्स में, और सारी पेमेंट कैसे हुई है, चेक से हुई है। तो सेम चीज है, मशीनरी आप खरीद रहे हो और इस पे अलग-अलग प्रकार से आप क्या कर रहे हो, खर्चे कर रहे हो। ठीक है सर, जितने भी खर्चे होंगे उसके यूज करने तक के वो सारे खर्चे उस मशीनरी में ऐड हो जाते हैं। एक लाख का मशीन खरीदा, ठीक है, कैरेज नहीं खर्च करोगे तो मशीन आपके पास आएगी कैसे, तो पांच हजार आपने खर्च किया, ये भी मशीन में ऐड हो जाएगा। उसके बाद आपने पुरानी मशीन खरीदी, इसलिए आपको कुछ उसमें इमीडिएट रिपेयर्स कराने पड़े उसको चालू करने से पहले। इमीडिएट रिपेयर्स का मतलब क्या होता है कि मशीनरी आई नहीं कि उसको रिपेयर में डालना पड़ा, तो इसका मतलब क्या है कि बिना रिपेयर के वो मशीनरी आपकी चलने योग्य नहीं थी, तो ये भी पुट टू यूज से पहले का खर्चा हो गया। तो पहले के सारे खर्चे क्या होते हैं आपके, उसी एसेट में ऐड हो जाते हैं। तो यहाँ पे एसेट क्या है आपका, मशीनरी, तो मशीनरी में ही ऐड हो जाएगा एक लाख भी, पांच हजार भी और बीस हजार भी, कुल मिला के क्या हो गया एक लाख पच्चीस हजार रुपए। तो इसकी सिंपल एंट्री क्या होगी कि जो आपकी मशीनरी है वो कितने की कहलाएगी, मशीनरी अकाउंट डेबिट, सारी पेमेंट आपने की है चेक से, तो टू बैंक अकाउंट, और वैल्यू कितनी लिखोगे आप सीधा सीधा एक लाख पच्चीस हजार रुपए, एक लाख पच्चीस हजार रुपए। अलग अलग कैटेगराइज करने के यहां पे दिखाने का कोई ऑप्शन नहीं होता है। आगे बढ़िए, paid 2500 for repairing of office furniture. अब ये आपको समझना है, अभी तक आप जो देखते हुए आए हैं उसके अंदर आपने क्या देखा है कि जनरली उसी एसेट से रिलेटेड खर्चे होते हैं और हम एसेट में जोड़ देते हैं। अब इसी का एक एग्जांपल है यहाँ पे कि यहाँ पे आपने ढाई हजार रुपए खर्च किए हैं ऑफिस फर्नीचर को रिपेयर कराने के लिए, तो क्या बोलोगे office furniture account debit to cash? नहीं, बिल्कुल भी नहीं बोलेंगे। क्यों? क्योंकि ये ऑफिस फर्नीचर जो मैंने आपको कॉन्सेप्ट सिखाया कैपिटल एक्सपेंडिचर का, वो क्या कि ये एक ऑफिस फर्नीचर है और ये उस ऑफिस फर्नीचर को रिपेयर करने का मतलब क्या होगा कि ये ऑफिस फर्नीचर जब नया खरीदा गया होगा, जब न्यू खरीदा गया होगा, तब जैसा था, यूज करते करते उसकी जो क्वालिटी है वो खराब हो गई और हम रिपेयर करा रहे हैं ताकि वो उसको वापस कैसा रख सके, न्यू के जैसा, या फिर एटलीस्ट यूजेबल हो, हमारे यूज में आ सके। तो उस पर्पस के लिए जितने भी खर्चे होते हैं वो सारे के सारे आपके रेवेन्यू एक्सपेंडिचर कहलाते हैं, मतलब वो एक्सपेंसेस में जाएंगे। पर यही अगर किसी ऑफिस फर्नीचर के अंदर आप कुछ ऐसा अल्टरेशन करा रहे होते जिससे कि उसकी वैल्यू बढ़ जाए, नए से भी ज्यादा हो जाए, नए से भी ज्यादा हो जाए, नए से ज्यादा कैसे हो जाएगी कि सपोज कीजिए एक अलमारी था, उसमें दो कबर्ड थे, आपने उसके अंदर प्लस दो कबर्ड और ऐड करवा दिए, तो ये जो नया कबर्ड दो आप ऐड करवा रहे हो, इसका मतलब क्या हो रहा है कि ये आप उसके अंदर कुछ एडिशन कर रहे हो जो कि उसके नए से भी उसको और बेहतर कर देगा। तो ये इस टाइप के खर्चे क्या होते हैं आपके कैपिटल एक्सपेंडिचर। इसके ऊपर हमने पीछे बहुत बार डिस्कशन किया है, I don't think so इससे ज्यादा रिपीटेशन की आवश्यकता है। जिन्होंने नहीं देखे पीछे की वीडियो तो पीछे से देखते हुए आए इस लेवल पे, अगर आप स्टार्टिंग से देखते हुए आ रहे हैं तो I don't think आपको बहुत ज्यादा एक्सप्लेनेशन की जरूरत है इस पॉइंट पे। ठीक है सर, तो इस ऑफिस फर्नीचर को आप रिपेयर करा रहे हो तो this is your normal expense, this is revenue expenditure. तो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर की एंट्री क्या होती है कि जो भी आप खर्चा करते हो उसको हम खर्चे में ही लेके जाते हैं। तो खर्चे में जब आप इसको लेके जाओगे तो एंट्री क्या करोगे, रिपेयर अकाउंट डेबिट, और आपने उसकी पेमेंट की है, कुछ नहीं लिखा तो आपने कैश में की होगी। Repair account debit to cash कितना? 2500, 2500। रिपेयर्स वर्ड को किसी को अगर अधूरा लगे तो इसकी जगह पे वो पूरा वर्ड लिख सकता है, repairs and maintenance account debit. एक ही बात है, यहाँ पर सिर्फ रिपेयर वर्ड लिखा था तो हमने रिपेयर यूज कर लिया, रिपेयर एंड मेंटेनेंस भी लिखोगे तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, नरेशन में आप उतारोगे पूरा का पूरा सवाल। तो I hope आपको ये सवाल अच्छे समझ में आया होगा। इस सवाल के अंदर आपके रेवेन्यू और कैपिटल एक्सपेंडिचर को बहुत अच्छे से प्रेजेंट किया गया और बहुत अच्छे से पूछा गया एग्जाम के अंदर। इसी प्रकार के क्वेश्चन जनरली एग्जाम में आते हैं, तो इसलिए एग्जाम के क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करना भी आपके प्रैक्टिस के लिए बहुत जरूरी है, आपकी प्रिपरेशन के लिए बहुत जरूरी है, ताकि आप एग्जाम ओरिएंटेड प्रिपरेशन रख पाएं और एग्जाम में अच्छे से परफॉर्म कर पाएं।